computer सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें। आज के इस एक वीडियो में हम आपको computer mouse के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि what is mouse, mouse होता क्या है, mouse का यूज़ क्या है, mouse कितने टाइप्स का होता है, mouse को किसने डेवलप करा, कब डेवलप करा और प्रैक्टिकल करके भी दिखाएंगे mouse में कितने बटन्स होते हैं, इन सभी को हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What is mouse? Mouse is a input device developed by Douglas Engelbart in the early 1960s. Mouse एक इनपुट डिवाइस है, इसका यूज़ करके हम अपने computer सिस्टम को इनपुट देते हैं। इसे किसने डेवलप किया था? डेवलपर का नेम है डॉगलास एंजलबर्ट। इस नेम को ध्यान से रखिएगा, एग्जाम में अक्सर ये नेम ही पूछा जाता है। इन्होंने कब डेवलप किया था? इन the early 1960s। 1960s के आसपास इन्होंने mouse को डेवलप किया था। कौन? Douglas Engelbart. It is also known as pointing device. Mouse एक पॉइंटिंग डिवाइस भी होता है। इसका सेकंड नाम अगर कोई पूछेगा तो पॉइंटिंग डिवाइस आपको बोलना है, ठीक है। That is mainly use to give instruction. Instructions क्या क्या हो सकते हैं? Select, move, scroll, open and close items on the computer. अगर आपको computer सिस्टम को इंस्ट्रक्शन देना है, इन सभी इंस्ट्रक्शन को देना है, तब आप mouse का यूज़ करके इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। और ये जो इंस्ट्रक्शन आप mouse का यूज़ करके देंगे ये आपको computer स्क्रीन में आपके दिखेगा। तो ये हो गया mouse क्या होता है। अभी mouse बटन्स के बारे में मैं आपको बताता हूँ। mouse में टोटल थ्री बटन्स होते हैं, लेफ्ट, स्क्रॉल और राइट बटन। यहाँ पे देखो ये जो है ये लेफ्ट बटन है, ये राइट बटन है और ये बीच में जो है स्क्रॉल बटन है, ठीक है। ये टोटल थ्री बटन्स होते हैं। मैं आपको अपना mouse दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये देखो, ये हो गया लेफ्ट बटन, यहाँ पे एल लिखा हुआ है, बीच में ये स्क्रॉल बटन, ठीक है। ये चक्का करके इसको घुमा सकते हैं, स्क्रॉलिंग का काम करेगा ऊपर नीचे लाने के लिए, ठीक है, पेज अप डाउन। और ये हो गया राइट बटन, ठीक है। तो ये थ्री बटन्स होते हैं mouse में। तो चलिए अभी हम लेफ्ट बटन, स्क्रॉल बटन और राइट बटन का आपको लाइव प्रैक्टिकल इसी mouse का यूज़ करके दिखाते हैं। सबसे पहले हम आपको mouse के लेफ्ट बटन का यूज़ बताते हैं। लेफ्ट बटन का यूज़ हम तीन तरीके से करते हैं। सबसे पहला होता है सिंगल क्लिक। अगर हम सिंगल क्लिक करेंगे तो इस कर्सर को हम कहीं पे भी ले जाके रख सकते हैं सिंगल क्लिक से। सिंगल क्लिक का और यूज़ होता है, मान लो हमें किसी भी चीज़ को सेलेक्ट करना है तो उस आइकन पे mouse पॉइंटर ले जाओ और लेफ्ट बटन दबा दो, ये सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसको सेलेक्ट करना है, लेफ्ट बटन दबा दो, ये सेलेक्ट हो जाएगा। और भी इसका यूज़ होता है लेफ्ट बटन का सिंगल क्लिक का। मान लो ये एक लिंक है, अगर इस लिंक पे मैं सिंगल क्लिक करूँ लेफ्ट बटन में mouse के, तो यहाँ पे देखिएगा ये लिंक ओपन हो जाएगा। मतलब किसी भी लिंक को ओपन करने के लिए सिंगल क्लिक, किसी भी mouse के कर्सर को कहीं पे भी मूव कराने के लिए सिंगल क्लिक, ठीक है। उसके बाद किसी भी आइकन को सेलेक्ट करने के लिए mouse के लेफ्ट बटन का सिंगल क्लिक। अभी डबल क्लिक का यूज़ क्या है, मान लो मुझे इस इंसर्ट वर्ड को सेलेक्ट करना है, डबल क्लिक कर देंगे, ये सेलेक्ट हो जाएगा। किसी भी वर्ड को सेलेक्ट करना है, डबल क्लिक करेंगे, ये सेलेक्ट हो जाएगा। अभी मान लो मुझे किसी भी फोल्डर को मान लो ओपन करना है, ठीक है, जैसे इस ब्राउज़र को मुझे ओपन करना है, मैं डबल क्लिक करूंगा, ये हमारा ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। तो अभी हम mouse के लेफ्ट बटन में डबल क्लिक कर रहे हैं, तो यहाँ पे फायरफॉक्स ब्राउज़र में हमने डबल क्लिक करा तो हमारा ये ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। This PC में डबल क्लिक करेंगे, हमारा this PC open हो जाएगा। रिसाइकल बिन में डबल क्लिक करेंगे, रिसाइकल बिन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखो this PC open हो गया। तो कहीं भी अगर आप किसी भी फाइल या फोल्डर में, ये देखो हमारा फायरफॉक्स ब्राउज़र ओपन हो गया। किसी भी फाइल या फोल्डर में अगर आप mouse का लेफ्ट बटन यूज़ करके डबल क्लिक कर देते हैं तो वो फाइल या फोल्डर आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। अभी mouse के लेफ्ट बटन का तीसरा यूज़ होता है ट्रिपल क्लिक। ट्रिपल क्लिक में क्या होता है, किसी भी पर्टिकुलर पैराग्राफ को अगर आपको सेलेक्ट करना है ट्रिपल क्लिक कर दो। जैसे mouse का कर्सर हमने यहाँ पे रखा, अभी ट्रिपल क्लिक, ये देखो पैराग्राफ सेलेक्ट हो गया। इस पैराग्राफ को सेलेक्ट करना है, यहाँ पे ट्रिपल क्लिक करो, ये सेलेक्ट हो जाएगा। ट्रिपल क्लिक से पैराग्राफ सेलेक्ट होता है पूरा का पूरा। डबल क्लिक से कोई भी पर्टिकुलर वर्ड सेलेक्ट होगा। इस तरह से किसी भी चीज़ को ओपन करने के लिए डबल क्लिक, जैसे यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे ये ओपन हो जाएगा। और सिंगल क्लिक का यूज़ हम करते हैं किसी भी चीज़ को सेलेक्ट करने के लिए। जैसे अगर मान लो मुझे इसे सेलेक्ट करना है और इसकी प्रॉपर्टी देखनी है तो हम देख सकते हैं। पहले सिंगल क्लिक से सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद राइट क्लिक से इस तरह से देख सकते हैं। अभी mouse का एक और बटन होता है जिसका हम बोलते हैं स्क्रॉल बटन। स्क्रॉल बटन का यूज़ क्या है, पेज को अप डाउन करने के लिए। जैसे यहाँ पे देखो हम स्क्रॉल बटन दबा रहे हैं, अभी हम ऊपर नीचे जा रहे हैं ना, ये स्क्रॉल बटन का कमाल है। जो सर्कल करके मैंने आपको दिखाया था वही होता है स्क्रॉल बटन, ठीक है। Mouse का थर्ड बटन होता है राइट बटन। राइट बटन का यूज़ करके हम किसी भी चीज़ के बारे में पढ़ सकते हैं, जान सकते हैं। एक मेन्यू ओपन होता है, ठीक है, लिस्ट ओपन होता है। मान लो हम इसमें राइट क्लिक करते हैं तो देखो ये हमारा लिस्ट ओपन हो गया। हम इसमें प्रॉपर्टी में जाके देख सकते हैं, इसको रीनेम कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, जो भी आप करना चाहे, कॉपी पेस्ट कुछ भी कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। कहीं पे भी राइट क्लिक करो एक लिस्ट ओपन होगा, ठीक है। प्रॉपर्टी जानना चाहते हैं, यहाँ पे भी राइट क्लिक करेंगे, रिफ्रेश कर सकते हैं, फोल्डर बना सकते हैं। तो राइट क्लिक में एक लिस्ट ओपन होता है, ठीक है। कहीं पे भी राइट क्लिक करो एक लिस्ट ओपन होगा। फिर चाहे एम एस वर्ड में ही राइट क्लिक करो, यहाँ पे भी देखो ये लिस्ट ओपन हो गया, बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं, जो आपकी मर्जी है। तो ये राइट बटन का यूज़ होता है माउस का। उम्मीद करते हैं आपको प्रैक्टिकल समझ में आया होगा।
Full form of mouse, mouse का पूरा नेम क्या होता है? Manually operated utility for selecting equipment. अगर आपको किसी भी इक्विपमेंट को सेलेक्ट करना है, किसी भी आइटम को सेलेक्ट करना है, मैनुअली खुद से करना है, तो आप जो भी ऑपरेटेड मशीन यूज़ करेंगे वो क्या होता है? माउस होता है। ये माउस का पूरा नेम हो गया M O U S E, mouse. अभी types of mouse क्या होता है, यहाँ पे देखो, पहला होता है वायर, सेकंड होता है वायरलेस। लेकिन आप इंटरनेट में देखेंगे तो आपको देखने के लिए मिलेगा optical mouse, gaming mouse, mechanical mouse, track ball mouse, touch pad mouse, three D mouse. तो ये जितने भी टाइप्स हैं माउस के, ये इन्हीं दोनों के सब टाइप्स है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो सच में अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।